हेलो स्टूडेंट्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल TOTALES Accountancy पर एक बार फिर स्वागत है। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट न्यूज़ जो आपके लिए बहुत ही खास हो सकती है। तो ये जो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, आज हम लोग डिस्कस करेंगे minor के बारे में, ठीक है। आपकी बीकॉम, बीएससी, ठीक है, और बीए वगैरह के पेपर चल रहे हैं। देखिए ये जो पेपर है ये सेकंड सेमेस्टर का है, लेकिन ये आपकी हेल्प करेगा, ठीक है, चाहे आप फर्स्ट सेमेस्टर में हो और चाहे आप लोग थर्ड सेमेस्टर में हो। फिलहाल जो एग्ज़ाम चल रहे हैं फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर के चल रहे हैं। और फिर दोबारा समझिए, आपने, ठीक है, कहीं ना कहीं minor पेपर लिया होगा, चाहे आप बीकॉम में हो, बीए में हो, बीएससी में हो, ठीक है। अगर आपके, आपने minor लिया हुआ है तभी आप इस वीडियो को देखिएगा, अदरवाइज़ आपके लिए ये रिलेवेंट नहीं है, ठीक है। ये उन्हीं बच्चों के लिए है जिन्होंने अपना सब्जेक्ट एक कैसे लिया हुआ है, एज ए minor लिया हुआ है, ठीक है। तो कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने फर्स्ट सेमेस्टर में minor लिया है, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो सेकंड में लेंगे, या और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने थर्ड में लिया हुआ है, और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो फोर्थ सेमेस्टर के अंदर minor सब्जेक्ट लेंगे। तो चलिए हम लोग minor के बारे में डिस्कस करेंगे। एक्चुअली क्या हो रहा है कि बच्चों को पता नहीं है कि जो minor सब्जेक्ट है, ठीक है, जो अपना minor सब्जेक्ट है उसका जो पेपर है, ठीक है, उसका जो पेपर है उसका पैटर्न क्या होगा। तो मैं आप लोगों को लास्ट ईयर जून 2022 का पेपर दिखा रहा हूँ, ताकि इसके, इसे देख करके आप लोग अपनी प्रिपरेशन को और अच्छे कर सकें और आप समझ सकें कि आपके सामने जो minor का पेपर होगा तो वो उसका पैटर्न क्या होगा, ठीक है, किस लेवल के क्वेश्चन आएंगे, क्या क्वेश्चन बहुत टफ होंगे, एवरेज होंगे या इजी होंगे, और कितने क्वेश्चन एग्जाम में आने वाले हैं। तो उन्हीं सब बातों को लेकर के मैं आपके सामने ये पेपर लेके आया हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ी सी हेल्प हो सके। तो ठीक है, minor इलेक्टिव नाम है और एजुकेशन, ठीक है, पॉपुलेशन एंड इन्वायरमेंटल एजुकेशन का पेपर है, ठीक है। इसमें आपको 3 घंटे मिलेंगे और मार्क्स वही आपके 75 होंगे। देखिए सबसे बड़ा जो चेंजेस है वो कहाँ है, नोटिस करने वाला पॉइंट सिर्फ ये है। यहीं से आप इसको, इस पेपर का पूरा पैटर्न समझेंगे कि जो minor का पेपर है, minor वाला पेपर, ठीक है, किस फॉर्म में आएगा, किस तरह से आएगा, वही हम लोग इस पॉइंट के अंदर समझेंगे। देखिए आपको सिर्फ 5 क्वेश्चन करने हैं और यहाँ पे आपको 10 क्वेश्चन दे के रखेगा, ठीक है। 10 क्वेश्चन में से आप कोई भी, जो भी आपको अच्छे लगते हो, आप 5 क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे आउट ऑफ 10 क्वेश्चन। उसके बाद जो मार्क्स दिया हुआ है, वेटेज दिया हुआ है, देखिए एक क्वेश्चन को, each question carry 15 marks, means आपको 5 10 में से कोई 5 क्वेश्चन करने हैं, एक क्वेश्चन 15 मार्क्स का होगा। इस तरह से टोटल मिला के 75 मार्क्स का आपका पेपर है। मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ, 10 क्वेश्चन होंगे, 10 में से आपके पास चॉइस है, आप कोई भी करिएगा। सभी लॉन्ग क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है कोई वेरी शॉर्ट है, नहीं वेरी शॉर्ट नहीं है, ना ही कोई शॉर्ट क्वेश्चन है, सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग क्वेश्चन दिए हुए हैं। 10 में से आप 5 करेंगे, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह का पेपर आएगा।
देखिए जैसे ही अपना पेपर है तो यहाँ पे क्या पूछा, पर्यावरण शिक्षा का क्या बताना है, प्रत्यक्ष और प्रकृति के बारे में विस्तारपूर्वक लिखिए, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अगर हम लोग टू की बात करें, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू मैं आपके सामने थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आप लोगों को बिल्कुल क्लियर दिखाई दे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, जनसंख्या वृद्धि और इसके परिणामों और प्रभाव की विवेचना कीजिए। वहीं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, write a short note on environmental ecosystem, ठीक है। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन नंबर आपका फोर है, पर्यावरण के जैविक और अजैविक घटकों को उदाहरण सहित समझाना है। वहीं आपका क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है, what do you understand by natural resources, give example, प्राकृतिक संसाधनों से आप क्या समझते हैं, इसके उदाहरण दीजिए, ठीक है। हर एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर का है। उसके बाद discuss the natural and man made disaster with example, प्राकृतिक और मानव निर्मित आपदाओं के उदाहरण सहित विवेचना विवेचना कीजिए। देखिए तो ये क्वेश्चन सिक्स हो चुके हैं। उसके बाद चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है। देखिए question number seven, question number seven में क्या है कि एक्सप्लेन करना है role of environmental and natural resources resource in sustainable development, सतत विकास में पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधनों की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। उसके बाद वही question number eight, question number eight किसके बारे में, discuss the component and of responsible environmental behaviour among students and teacher, छात्रों और शिक्षकों के बीच जिम्मेदारी पर्यावरणीय व्यवहार के घटकों की विवेचना कीजिए। वहीं क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है, अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन देखें तो क्या है, write about the action strategy to control the population explosion, means जनसंख्या विस्फोट को नियंत्रित करने के लिए कार्यनीति के बारे में लिखिए, ठीक है। वही अब देखिए लास्ट क्वेश्चन है, मैंने शुरू में बताया था आपको कि आपका जो minor का पेपर होगा, पेपर आपका किसी भी सेमेस्टर में हो, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि सेमेस्टर फर्स्ट हो, सेकंड हो, थर्ड हो, फोर्थ हो, ठीक है, किसी भी सेमेस्टर में हो आप, अगर आपने minor लिया हुआ है तो पेपर का पैटर्न सिर्फ एक ही रहेगा जो आपके सामने है, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए लास्ट क्वेश्चन क्या है, पर्यावरण सुरक्षा के द्वारा भारतीय संस्कृति को हम कैसे सुरक्षित कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दस क्वेश्चन थे, ये आपका मैं एक बार फिर से डिस्कस कर लेते हैं। देखिए minor, कुछ बच्चों को एक्चुअली क्या है डाउट था कि क्या, देखिए कुछ असल में मैं बताता हूँ सारी प्रॉब्लम क्या है। मार्केट के अंदर जो मॉडल पेपर आ रहे हैं, ठीक है, उसमें एमसीक्यू दिए हुए हैं, तो बच्चों को लग रहा है कुछ वहाँ पे थ्योरी भी है, एमसीक्यू भी है, तो बच्चों को ये डाउट है कि कहीं minor में जो minor सब्जेक्ट है क्या उसमें एमसीक्यू आएंगे। ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। मैंने आपको पेपर दिखा दिया कि भैया जो हमारा पेपर है आप लोग देख सकते हैं कि जो पेपर है, पेपर में ऐसा नहीं है कि minor के अंदर, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो minor के अंदर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं आएंगे, एमसीक्यू टाइप जो क्वेश्चन होते हैं हमारे वो नहीं आएंगे, बल्कि आपको 10 क्वेश्चन में से कोई भी 5 क्वेश्चन बिल्कुल डिस्क्रिप्टिव लिखने होंगे, लॉन्ग क्वेश्चन होंगे। हाँ, लेकिन आपका जो दूसरा सब्जेक्ट है, ठीक है, दूसरा जो सब्जेक्ट है आपका को करिकुलम, ठीक है, को करिकुलम, जो को करिकुलम है उसमें आपके एमसीक्यू आएंगे, ठीक है, उसमें आपके एमसीक्यू आएंगे, 100 एमसीक्यू होंगे और आपको 100 के 100 कंप्लीट करने होंगे। minor में एमसीक्यू नहीं आएंगे, लेकिन जो को करिकुलम है उसमें आपके पूरे 100, ठीक है, 100 एमसीक्यू आएंगे। तो I hope कि आप लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी, ठीक है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो आप अपने फ्रेंड के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो लोग भी, ठीक है, एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कर सकें, ठीक है। तो minor में क्वेश्चन आएंगे डिस्क्रिप्टिव, और जो आपका को करिकुलम होगा उसमें आएंगे एमसीक्यू, ठीक है, को करिकुलम में आपके एमसीक्यू आएंगे, ठीक है गाइस। Thanks for watching.